हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है चैनल MISSION MARKETING में और मैं आपका होस्ट naresh. आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं bedbug के बारे में, यानी कि khatmal. Khatmal एक ऐसी समस्या है जिसके ऊपर बहुत सारे कमेंट्स आप लोगों के आते हैं और उसका प्रॉपर तरीके से जो है सॉल्यूशन नहीं मिल पाता है, या फिर आप अपने पूरे एफर्ट्स लगाते हैं तो भी khatmal जो है वो आपके ट्रीटमेंट से जा नहीं पा रहा है। तो इस वीडियो में आप मेरे साथ पूरा बने रहिए लास्ट तक, हंड्रेड परसेंट आपका khatmal भागेगा। लेकिन किस वजह से नहीं भागता है, हम एक एक पहलू पे विस्तार से चर्चा करेंगे। जो लोग नए हैं इस चैनल पे, मैं उनसे अनुरोध करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटे का बटन दबा करके जो है उसको ऑन कर लीजिए नोटिफिकेशन को, ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। आइए सीखते हैं कुछ नया। दोस्तों, जैसा कि khatmal के बारे में बात चली है, तो khatmal जो है आप सभी लोग जानते हैं कि बरसात के दिनों में अक्सर सबसे ज़्यादा जो है वो प्रभावित करता है। क्यों करता है प्रभावित? एक तो इसके ये जो है अनुकूल समय होता है प्रजनन के लिए, और दूसरा इसके सर्वाइवल के लिए ये बहुत ही समय उचित माना गया है। नमी होती है, जहाँ सनलाइट कम आती है वहाँ अमूमन देखा गया है कि सबसे ज़्यादा जो है bedbug की समस्या देखने को मिलती है। आजकल जो मकान हैं वो बहुत ही कंजस्टेड हैं, एक दूसरे के ऊपर जो है, अ, फ्लोरिंग सिस्टम आ गया है और बहुत बड़ी-बड़ी इमारतें पच्चीस पच्चीस तीस तीस मंजिला इमारतें हो गई हैं आजकल, और वो सारी जो हैं इतना कंजस्टेड हैं कि पूरा प्रॉपर तरीके से सूर्य का प्रकाश घर के अंदर तक नहीं पहुंचता है। पनपने के लिए जो है वो नमी बरसात के दिनों में पर्याप्त मात्रा में bedbug को मिल जाती है और इन्हीं सब चीज़ों से उसके लिए अनुकूल वातावरण तैयार हो जाता है और वो पनप जाता है। अक्सर जो देखा गया है, जो बेड के गद्दे होते हैं, जो सोफ़ा सेट होता है, जो आपके कुशन्स लगे होते हैं, कर्टेन लगे होते हैं, bedbug उनमें अपना घर बसेरा बना लेते हैं। रात्रि के समय जब आप सोते हैं तो वो आपके त्वचा पे एज ए पैरासाइट आपका ब्लड चूसते हैं, आपको नुकसान पहुंचाते हैं, जिससे खुजली जैसी बीमारियां हो सकती हैं। एंड चर्म रोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा bedbug की वजह से होते हैं। शरीर पे जो है वो लाल निशान, धब्बे, चकते जैसे दिखाई देने शुरू हो जाते हैं और वो धीरे-धीरे जो है बड़ा रूप धारण कर लेते हैं। सबसे ज़रूरी एहतियात यही है कि bedbug को आप घर में पनपने ना दें। ना पनपने के लिए आपको जो है जो इसके ट्रीटमेंट करने, सबसे पहले मैं देसी नुस्खे आपको बता देता हूँ कि सूर्य का प्रकाश जिसकी वजह से कमी होने पर ये पनपते हैं, यदि वो सूर्य का प्रकाश आप पूरी तरीके से घर में नहीं दे सकते हैं, एरिएशन नहीं हो रहा है, तो एटलीस्ट महीने में कम से कम एक बार आप अपने गद्दों को धूप ज़रूर लगा दें। छत पे ले जा कर के आप अपने मैट्रेस को रख दीजिए, सुबह से शाम तक अच्छी धूप लगेगी तो चांसेस हैं कि bed bug कम पनपेंगे। और यदि पनप चुके हैं तो उसके लिए मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूँ कि आप इनसे कैसे निजात पा सकते हैं और आपको कौन सी दवाई कितनी मात्रा में लेनी है वो भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं दिखा देता हूं कि मैट्रेस में जो है आपको कहां और कौन सी चीज़ों को देखना है और कहां आपको bed bug मिलेगा। हालांकि जिस चीज़ें मैं आज आपको दिखाने वाला हूं उसमें मेरे पास bed bug है नहीं, लेकिन मेरे पास मैट्रेस है और उस मैट्रेस से मैं आपको ये बता सकता हूं कि कहाँ सबसे ज़्यादा जो है वो अपने को देखने को मिलेगा। जिसके यहाँ जो है bed bug है तो जहाँ जहाँ मैं बता रहा हूँ वहाँ आप चेक कर लीजिए, आपको ज़रूर मिलेगा। तो मैं आपको जो है जिस गद्दे पे बैठा हूँ ये गद्दा उठा करके आपको दिखाता हूँ। ये मैट्रेस है और ये मैट्रेस जो है मैं और नज़दीक आपके लिए आता हूँ। इस मैट्रेस में आप ये यहाँ पे जो है वो देख सकते हैं, ये सिलाई इसमें हो रखी है और जहाँ ये सिलाई होती है, ये निशान जो बने होते हैं इसी में छिपने के लिए यहाँ पे जो है वो bed bug को जगह मिल जाती है। इस तरीके के जो ये कोने होते हैं, एक इस तरीके के जो ये इसमें दिखाई गई हैं, जो ये वाला मैटर होता है यहाँ पे, इसमें जो है वो अक्सर bed bug छिपे रहते हैं। दोनों तरफ आप इस पे जो है वो फोलियर स्प्रे करेंगे, बहुत अच्छे से करेंगे, पूरे पे करेंगे, ताकि इसके अंदर जो भी है वो किल किया जा सके। ये तो हो गया अब बेड के मैट्रेस की बात। और अब बात कर लेते हैं जो केमिकल हमें यूज़ करना है उसकी। केमिकल में DDVP जो है हमने अपनी एक वीडियो में पहले आपको बताया था, वो बहुत अच्छा काम करती है। लेकिन आज इसके साथ एक नया एक्सपेरिमेंट और मैं आपको एडवांस बता देता हूँ। एडवांस कंडीशन ये है कि यदि आपको 20 एम एल की डोज से ट्रीटमेंट करना है तो 15 एम एल आप DDVP ले लीजिए और 5 एम एल आप इसमें जो है अल्फ़ा साइपरमेथ्रिन ले लीजिए। दोनों को एक साथ मिला लीजिए और फिर इसका जो है स्प्रे आप जहाँ ये लाइनें होती हैं वहाँ पे आपको करना है और साथ में बीच में भी इसको जो है वो करना है। पूरे को अच्छे तरीके से आप करके और जो मैट्रेस वगैरह हैं उन सारे चीज़ों को आपको धूप में रखना है। धूप में रखने से जो है वो आपकी केमिकल की तीव्रता बढ़ेगी और गर्मी की वजह से जो है तिल मिला करके बाहर निकलेगा जो छिपा हुआ bed bug है और वो आसानी से किल हो जाएगा। तो आपको विशेष ध्यान यही रखना है कि जब भी आप ट्रीटमेंट करेंगे तो उस समय धूप निकली होनी चाहिए। जब भी कोई कस्टमर आपको फ़ोन करता है तो आप उसको अपना समय मॉर्निंग का ही दें और मॉर्निंग में ही ट्रीटमेंट करें ताकि शाम तक की धूप आपके ट्रीटमेंट को मिल सके सपोर्ट और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स आपके आएँ, अच्छे रिजल्ट्स आएँ, कस्टमर आपका सेटिस्फाई हो जाए। और ये करने के लिए आपको अपनी प्लानिंग पहले से ही करके चलनी होगी। बरसात के दिनों में आप जो है बरसात वाले दिन मौसम यदि साफ़ है तभी करें इस ट्रीटमेंट को, नहीं तो एक आध दिन आगे पीछे करके उसको तब करें, नहीं तो आपका केमिकल भी यूज़ होगा और गुडविल भी जाएगी और रिजल्ट्स भी नहीं आएंगे। धूप लगना बहुत ज़रूरी है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको जो है बताए गए सारी चीज़ें अच्छे से ध्यान रख कर के आपको ट्रीटमेंट करेंगे तो ज़रूर फ़ायदा मिलेगा और इस तरीके से जो है आपके कस्टमर भी सेटिस्फाई होंगे और आपका काम अच्छा चलेगा। और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहा होगा। यदि पसंद आ रहा है तो इसको लाइक शेयर कर दीजिए और मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए किसी चैप्टर पे। धन्यवाद।